जय हिंद। आज हम लोग SSC IMD IMD का हाल ही में पेपर हुआ है, उसके शिफ्ट को हम एनालिसिस करेंगे। शिफ्ट वन को हम एनालिसिस करने वाले हैं और यहाँ पे देखेंगे कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपका, क्योंकि नया नया आपका पेपर अपलोड हुआ है और ये आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे आप इंपॉर्टेंट पीडीएफ को जान सकते हैं और जो प्रीवियस पेपर है आप और बुक्स जो है इंपॉर्टेंट बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम जो है आपका S S target S S C by Manik Nayak है, आप उसको सर्च कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मिनी रत्न का उदाहरण है? तो मिनी रत्न का उदाहरण जो है इनमें से यह है आपका भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मिनी, इनमें से जो मिनी रत्न है वो मिनी रत्न है आपका भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू का रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, यहाँ इसमें नया नया करंट अफेयर मिलेगा तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये आपके लिए। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत सरकार ने भारत में एक मजबूत स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के निर्माण और उद्यमितों का समर्थन करने के उद्देश्य से 2016 में स्टार्टअप इंडिया पहल की शुरुआत की थी। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है कि स्टार्टअप इंडिया पहल की शुरुआत कब हुई थी? तो 2016 में हुआ था। फिर से देखिए, भारत सरकार ने भारत में एक मजबूत स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के निर्माण और उद्यमितों का समर्थन करने के उद्देश्य से 2016 में स्टार्टअप इंडिया पहल की शुरुआत की थी। यानी सिंपल सा है कि स्टार्टअप इंडिया पहल की शुरुआत 2016 में किया गया था। कृषकों और ग्रामीणों को ऋण देने वाला प्रमुख प्रमुख संगठन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यह आपका नाबार्ड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कृषकों और ग्रामीणों को ऋण देने वाला प्रमुख संगठन इनमें से कौन सा है? तो नाबार्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 25 जनवरी 2022 को किस खिलाड़ी को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया था? तो इसको चुना गया था आपका नीरज चोपड़ा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 25 जनवरी 2022 को किस खिलाड़ी को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया आपका नीरज चोपड़ा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नीति निदेशक सिद्धांतों का महत्व यह है कि उनमें राज्य के उसके नागरिकों के प्रति क्या होना चाहिए, सकारात्मक दायित्व शामिल होते हैं। तो सकारात्मक दायित्व मतलब पॉजिटिव पॉजिटिवनेस होता है आपका सोसाइटी में। और यहाँ पे जो है नीति निर्देशक सिद्धांत जो है कहाँ से लिया गया है? तो आपका आयरलैंड से लिया गया है। तो नीति निर्देशक सिद्धांतों का महत्व यह है कि उनमें राज्य के उनके नागरिकों के प्रति शामिल होते हैं। क्या शामिल होते हैं? तो सकारात्मक दायित्व शामिल होते हैं। और ये जो आपका नॉन इन्फोर्सेबल होता है, यानी आपका नॉन जस्टिकेबल नेचर का होता है, यानी आपका इसका वॉलेशन होगा तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते हैं, जैसा कि आप फंडामेंटल राइट के अनुसार जा सकते थे। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिशत भारत में शहरीकरण के स्तर को दर्शाता है? तो भारत में जो शहरीकरण है वो कितना है, कितना परसेंट है? तो आपका 31% शहरीकरण है। बाकी आपका क्या है, आपका यहाँ पे ग्रामीण ग्रामीण इलाका है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिशत भारत में शहरीकरण के स्तर को दर्शाता है? तो 31.16% इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण एक इंटरफेस पर विद्युत चुंबकीय तरंगों के परावर्तन और संचरण का वर्णन करता है? तो यह आपका फ्रेस फ्रे फ्रेस्नेल समीकरण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फ्रेस्नेल समीकरण। निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण एक इंटरफेस पर विद्युत विद्युत चुंबकीय तरंगों के परावर्तन और संरचना संचरण का जो वर्णन करता है, यह आपका फ्रेस्नेल समीकरण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य में नायकों की संस्थाओं का फर्नाओ नूनिज द्वारा विस्तार से अध्ययन किया गया, जो कि क्या है आपका एक पुर्तगाली इतिहासकार था। तो विजयनगर साम्राज्य में जो नायकों की संस्थाओं का फर्नाओ नूनिज, जो नूनिज आया था वो द्वारा विस्तार से अध्ययन किया गया, जो आपका जो नूनिज था आपका, जो नूनिज आपका क्या था, पुर्तगाली इतिहासकार था। और नूनिज जो आपका, जो फर्नाओ नूनिज जो था आपका किसके टाइम में आया था, विजयनगर के टाइम में आया था, और ये पुर्तगाल से आया था, पुर्तगाली इतिहासकार था। नेक्स्ट है, नील विद्रोह की शुरुआत जो है बंगाल में अठारह सौ उनसठ में हुई थी। नील विद्रोह की जो शुरुआत है आपका कब हुआ था, तो अठारह सौ उनसठ में हुआ था। कहाँ पे हुआ था आपका, बंगाल में हुआ था। और नील विद्रोह पे जो आपका एक बुक लिखा गया है आपका दीन बंधु मित्र के द्वारा, उसका नाम है नील दर्पण, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो नील विद्रोह की जो है बंगाल में अठारह सौ उनसठ में हुआ था। नेक्स्ट है, वास्तुकला की द्रविड़ शैली में मंदिरों के प्रवेश द्वार को क्या कहते हैं, गोपुरम का कहा जाता है। तो वास्तुकला में द्रविड़ शैली में मंदिरों का प्रवेश प्रवेश द्वार होता है उसको हम गोपुरम कहते हैं आपके साउथ इंडिया में, चाहे आपका दक्षिण भारत में या फिर आपका द्रविड़ शैली में। मई 2021 में किस भारतीय राजनीतिक नेता को 2021 से 25 की अवधि के लिए बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन काउंसिलिंग के लिए चुना गया है? तो यह आपके हेमंत बिश्व शर्मा इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो मई 2021 में किस भारतीय राजनीतिक नेता को एक 2021 से 25 की अवधि के लिए badminton world federation council council के लिए चुना गया है? तो हेमंत बिश्व शर्मा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नेक्स्ट है गुरु गोविंद सिंह द्वारा शुरू किया गया होला मोहल्ला मुख्य रूप से भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो होला मोहल्ला जो है त्यौहार ये आपका पंजाब राज्य में मनाया जाता है। गुरु गोविंद सिंह द्वारा शुरू किया गया होला मोहल्ला मुख्य रूप से भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो पंजाब राज्य में मनाया जाता है होला मोहल्ला। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे 2021 के लिए आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया था? तो आपका स्मृति मंधाना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 2021 के लिए आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया है किसे? तो स्मृति मंधाना इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का त्याग नागरिकों का कर्तव्य है? तो ये आपका आर्टिकल 51 ए का पार्ट 1 हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का त्याग करना नागरिकों का कर्तव्य है? तो आर्टिकल इक्यावन ए का पार्ट वन हो जाएगा। नेक्स्ट है, फरवरी 2022 में भारत सरकार द्वारा अप्रवासन वीजा विदेशी पंजीकरण ट्रैकिंग यानी I V F R T योजना को कहाँ तक 2026 तक बढ़ा दिया गया है। याद रखिएगा कि फरवरी 2022 में भारत सरकार द्वारा अप्रवासन वीजा विदेशी पंजीकरण ट्रैकिंग योजना को आपका 2026 तक बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट है, दिसंबर 2021 में पारित केंद्रीय सतर्क सतर्कता आयोग संशोधन विधेयक 2021 निम्नलिखित में से किस केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम में संशोधन करेगा? तो ये आपका 2003 का अधिनियम में संशोधन करने वाला है। तो दिसंबर 2021 में पारित केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन विधेयक 2021 है निम्नलिखित में से किस केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम में संशोधन के लिए है? तो आपका 2003 में संशोधन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 17, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी और इसे नीति आयोग द्वारा कब प्रतिस्थापित किया गया था? तो जो योजना आयोग की स्थापना होती है 1950 में हुआ था और 2015 में आपका नीति आयोग आया था। National Institute for Transforming India इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, नीति आयोग का फुल फॉर्म हो जाएगा। तो योजना आयोग की स्थापना हुई थी आपका 1950 में और नीति आयोग की जो किसके द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया था आपका 2015 में। नेक्स्ट है, 16 जनवरी 2022 को योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन जीतकर अपना पहला सुपर 500 खिताब किसने हासिल किया है? तो ये आपका लक्ष्य सेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो 16 जनवरी 2022 को योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन जीतकर अपना पहला सुपर 500 खिताब किसने हासिल किया है? तो लक्ष्य सेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में समावेशी विकास की परिकल्पना पर बल दिया गया था? ये आपका ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना यानी अलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में ये दिया गया था। तो भारत में निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में समावेशी विकास की परिकल्पना पर बल दिया गया था? तो आपका ग्यारहवीं फाइव ईयर प्लान में दिया गया था। नेक्स्ट है, घूमर नृत्य पारंपरिक रूप से किस समुदाय द्वारा किया जाता है? तो ये आपका भील इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। घूमर नृत्य जो आपका घूमर नृत्य पारंपरिक रूप से किस समुदाय द्वारा करते हैं? तो भील जनजाति द्वारा घूमर नृत्य किया जाता है। कालबेलिया राजस्थान में होता है, कालबेलिया राजस्थान में, और राजस्थान में आपका आपका और गणगौर उत्सव भी मनाया जाता है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के किस भाग में निहित है? तो मौलिक अधिकार जो है भाग तीन में निहित है। भाग टू में क्या है आपका? भाग टू में आपका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका सिटीजनशिप यानी आपका नागरिकता हो जाएगा। भाग तीन में आपका फंडामेंटल राइट हो जाएगा। भाग चार में हो जाएगा डीपीएसपी हो जाएगा और भाग चार ए में आपका फंडामेंटल ड्यूटी आ जाएगा। मौलिक कर्तव्य कह सकते हैं। निम्नलिखित में से किसने ध्यान की तकनीक और उपनिषदों की शिक्षा अलार कलाम से सीखी थी? तो अलार अलार कलाम जो है किसके गुरु थे? तो आपका गौतम बुद्ध के गुरु थे। गुरु का नाम था अलार कलाम, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किसने ध्यान की तकनीक और उपनिषदों की शिक्षा अलार कलाम से सीखी थी? तो सिंपल सा पूछा है कि अलार कलाम जो है किसके गुरु थे? तो ये थे आपके गौतम बुद्ध के गुरु थे और अलार कलाम के शिष्य जो थे गौतम बुद्ध थे।
नेक्स्ट है, जे ए आर न्यूलैंड्स ने वर्ष अठारह सौ पैंसठ में अष्टक के नियम का प्रतिपादन किया था। तो जो न्यूलैंड्स हैं उन्होंने अठारह सौ पैंसठ में अष्टक के नियम का प्रतिपादन किया था, लॉ ऑफ ऑक्टेव कह सकते हैं, अष्टक, अष्टक का नियम अठारह सौ पैंसठ में न्यूलैंड के द्वारा। नेक्स्ट है, स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के वन क्षेत्र में सबसे अधिक वृद्धि हुई है? तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है। अब 2021 का आ गया है तो नया रिपोर्ट आप देखेंगे तो इस हिसाब से आपका कर्नाटक में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ था। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य के मुख्यमंत्री को टाइम पत्रिका के वर्ष 2021 के सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया था? तो पश्चिम बंगाल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य के मुख्यमंत्री को टाइम पत्रिका के वर्ष 2021 के सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया था? तो पश्चिम बंगाल के ममता बनर्जी हैं, उनको शामिल किया गया था। तो ये हमारा आज का सेट नंबर वन कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए क्या करना है आपको, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं इंपॉर्टेंट पीडीएफ के लिए। Thank you, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।